Hey friends, welcome back to my channel Tulsi sharma. और आज मैं शेयर करने वाली हूँ आप लोगों के साथ मेरा ये पिंक Eid मेकअप। और स्पेशली ये उन लोगों के लिए है जो बहुत ही बिजी रहते हैं, जैसे वर्किंग वुमन हैं या हाउस वाइफ्स हैं, तो उन लोगों को उतना ज़्यादा टाइम नहीं मिलता है मेकअप करने के लिए। तो ये काफ़ी ईजी और सिंपल makeup look है, तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा और इसकी हेल्प से आप काफ़ी अच्छे से मेकअप क्रिएट कर सकते हैं। तो मैंने इस वीडियो में दो तरह के तरह से मेकअप क्रिएट किया है। एक है सिंपल मेकअप और जिसमें मैंने ज्वेलरी वगैरह कुछ भी कैरी नहीं की है, बहुत ही लाइट लिप शेड यूज़ किया है। तो जिन लोगों को बहुत ज़्यादा डार्क मेकअप पसंद नहीं है, बहुत ज़्यादा ज्वेलरी कैरी करना पसंद नहीं है, तो वो उस makeup look को ट्राई कर सकते हैं। और सेकंड लुक मैंने क्रिएट किया है थोड़ा ज्वेलरी के साथ और डार्क लिप शेड के साथ। तो जिन लोगों को इस तरह का लुक पसंद है वो लोग उस लुक को ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आगे की वीडियो की तरफ और देख लेते हैं मैंने कैसे क्रिएट किया है इस makeup look को। वीडियो काफ़ी हेल्पफुल है फ्रेंड्स, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। मेकअप करने से पहले हम करेंगे अपने हेयर को कर्ल। तो उसके लिए चाहिए हमें थोड़े से हेयर पिन और हमें अपने बालों को कर लेना है हल्का सा गीला, बहुत ही हल्का सा गीला करना है, बहुत ज़्यादा गीला नहीं करना है। और उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे अपने हेयर को रैप करना, मीन्स रोल करना। तो उसके लिए हम क्राउन एरिया से स्टार्ट करेंगे और हमें अपने टू फिंगर पर धीरे धीरे रोल ऑफ रोल कर लेना है, अपने हेयर को रैप कर लेना है और उसके बाद पिन से टक कर देना है। तो सेक्शन वाइज आपको हेयर को डिवाइड कर लेना है और सारे सेक्शन को आपको इसी तरह से पिन से टक करते जाना है। और जब तक आप मे, मेकअप करेंगे आपको मींस आधा पौना घंटा लगेगा मेकअप करने में। इतने देर में आपका जो हेयर कर्लिंग है वो कंप्लीट हो जाएगी। अगर आपके पास हेयर स्प्रे है तो आप स्प्रे भी यूज़ कर सकते हैं, तो काफ़ी लॉन्ग टाइम तक आपके हेयर कर्ल रहेंगे। और अगर आपके पास स्प्रे नहीं है तो आप इस तरह से भी यूज़ कर सकते, मीन्स इस तरह से भी ट्राई कर सकते हैं। ये भी काफ़ी लॉन्ग टाइम तक रहते हैं, बट उतना ज़्यादा लॉन्ग टाइम तक नहीं रहेंगे, स्प्रे से काफ़ी लॉन्ग टाइम तक रहते हैं। तो आप देख सकते हैं बहुत ही ईजी है हेयर को कर्ल करना और बहुत ही खूबसूरत लगते हैं इस तरह से कर्ल करके। वो आपने मेरे वीडियो में देख ही लिया है और आगे भी जब आप मेरा फाइनल लुक देखेंगे तब भी आप देख लीजिएगा, बहुत ही अच्छे लग रहे थे हेयर कर्ल करने के बाद।
अब हेयर सेक्शन को कंप्लीट करने के बाद अब बढ़ेंगे मेकअप की तरफ। तो सबसे पहले आपको कर लेना है आपका स्किन केयर रूटीन फॉलो, और मैं कर चुकी हूँ। और उसके बाद हम करेंगे अपने फेस को प्रेप, यानी कि प्राइमर अप्लाई करेंगे। प्राइमर है मेरा क्रायोलान का, आपके पास जो कोई भी प्राइमर है या फिर आपके पास प्राइमर नहीं है तो आप जेल भी यूज़ कर सकते हैं, एलोवेरा जेल है या जो कोई भी जेल है आपके पास, तो आप उसको अच्छे से अप्लाई कर लें अपने फेस पर। तो उसके बाद आपको अप्लाई करना है फाउंडेशन। तो फाउंडेशन के लिए मैंने लिया है लैक्मे का मॉस फाउंडेशन, क्योंकि ये बहुत ही जल्दी ब्लेंड हो जाता है, बिल्कुल भी टाइम नहीं लेता है ब्लेंड होने में। तो आपको इसी तरह का कोई फाउंडेशन ले लेना है जो जल्दी ब्लेंड हो जाए। अगर आपके पास इस तरह का फाउंडेशन नहीं है तो आप B B C C cream भी यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद हम अपने बेस को सेट करने के लिए यूज़ करेंगे कॉम्पैक्ट का। तो कॉम्पैक्ट है मेरा पर्पल का। आपके पास जो कोई भी कॉम्पैक्ट है या लूज़ पाउडर है आप उससे अपने बेस को सेट करें डैप डैप कर कर। रब नहीं करना है फेस को, बिल्कुल भी डैप डैप करके इस तरह से, जिस तरह से मैं कर रही हूँ उसी तरह से आपको अप्लाई करना है। इससे आपका जो मेकअप है वो लॉन्ग लास्टिंग होता है। अब हम स्टार्ट करेंगे आई मेकअप, और मैंने इस तरह से सेलो टेप लगा लिए हैं, आप भी इस तरह से लगा सकते हैं। इससे काफ़ी ईजी रहता है मेकअप, आई मेकअप क्रिएट करना। और सबसे पहले पिक करेंगे हम ब्राउन कलर, इस, इसे हम अपनी क्रीज पर अप्लाई करेंगे। आप कोई भी आई शेडो पैलेट यूज़ कर सकते हैं। मेरा जो आई शेडो पैलेट है वो है मेकअप रिवॉल्यूशन का। तो आपको अपने क्रीज और क्रीज से ऊपर तक ब्रश को लेके जाना है, इससे आपका क्रीज डिफाइन हो जाता है। और उसके बाद हम अप्लाई करेंगे डार्क पिंक कलर। और जो मैंने आई शेडो पैलेट यहाँ पर यूज़ किया है वो है मेरा इन कलर का। आप कोई भी आई शेडो पैलेट यूज़ कर सकते हैं, उसमें से आपको पिंक करना है, डार्क पिक करना है डार्क पिंक कलर, और इसको अपने आईलिड एरिया पर पीछे की तरफ यानी हाफ आईलिड एरिया तक आपको अच्छे से प्लेस कर लेना है। डार्क पिंक हमें चाहिए, इसलिए हमें सबसे पहले प्लेस करना है और ब्लेंडिंग करेंगे हम बाद में। तो अच्छे से प्लेस करें आप। और अब मैंने ले लिया है ब्लेंडिंग ब्रश, और ब्लेंडिंग ब्रश में भी मैं सेम जो कलर है वो पिक करते जा रही हूँ और ब्लेंडिंग भी करते जा रही हूँ। तो ब्लेंडिंग बहुत ज़रूरी है, समर टाइम है तो आपका मेकअप क्रीज ना करे, इसलिए ब्लेंडिंग बहुत ज़रूरी है, ब्लेंडिंग ज़रूर करें।
तो दोनों आइज़ पर मुझे सेम प्रोसेस करना है। तो दोनों आइज़ पर आप देख सकते हो पिंक कलर अप्लाई हो चुका है। ब्लेंडिंग अभी तक जारी है और ब्लेंडिंग ब्लेंडिंग एंड ब्लेंडिंग। तो ब्लेंडिंग करने के बाद अब हम करेंगे आगे का मेकअप। और अब मैंने पिक किया है ब्लैक कलर और इस ब्लैक कलर को मैं ले लूँगी एक फ्लैट एंगुलर ब्रश पर। और इस ब्रश से हमें क्या करना है, हमें अप्लाई करना है आ, हमारा लाइनर। तो यहाँ पर मैं आईलाइनर यूज़ करने वाली नहीं हूँ, इस पैलेट से ही मैं ब्लैक कलर पिक करके आईलाइनर यूज़ करूँगी। तो आपको बार बार प्रोडक्ट्स को चेंज नहीं करना पड़ेगा, इससे आपका टाइम सेव होगा। और इससे भी काफ़ी अच्छा लाइनर मीन्स लग गया था, आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा आईलाइनर मैंने मीन्स क्रिएट कर लिया था, विंग आईलाइनर, तो काफ़ी अच्छा लग रहा था। तो आप भी इस तरह से क्रिएट कर सकते हैं। और अब मैंने ले लिया है हाईलाइटर। हाईलाइटर है मेरा मियोन का और इसमें से मैं पिक करूँगी लाइट पिंक शेड और आगे की तरफ अपने आईलिड एरिया पर अप्लाई कर लूँगी। धीरे धीरे आपको अप्लाई करना है। आप चाहें तो ब्लैक कलर बाद में यूज़ करें, पहले ये जो मैंने हाइलाइटर यूज़ किया है इसे यूज़ करें और उसके बाद मैं इनर कॉर्नर से नीचे तक यानी कि वाटर लाइन तक इसको अप्लाई करूँगी, हाफ वाटर लाइन तक। अच्छे से धीरे धीरे ब्लेंड करें। और उसके बाद मैंने से, सेम ब्रश लिया है, मैंने एक्स्ट्रा कोई भी कलर पिक नहीं किया है, सेम वही ब्रश लिया है और उससे दोबारा से मैं पिंक शेड को सेट कर लूँगी। और फिर से ब्लैक कलर मैं एज आईलाइनर यूज़ कर रही हूँ जिससे डार्क कलर दिखे। आप चाहें तो सिंगल कोट भी छोड़ सकते हैं, मैंने डबल कोट किया हुआ है। और उसके बाद मैं ले रही हूँ मेरा जो मैंने फिक्स किया था मीन्स प्लेस किया था जिस ब्रश से अपने पिंक कलर को, उसी ब्रश को लेकर मैं हाफ वाटर लाइन पर यानी पीछे की वाटर लाइन पर मीन्स स्मज करूँगी इस पिंक कलर को। आपको और और कलर पिक नहीं करना है, जो कलर था ब्रश पर वही अप्लाई करना है, अदरवाइज़ बहुत ओवर लगेगा। और उसके बाद मैंने पिक किया है light brown colour means bronzing के लिए। मैं जो वर्ड्स हैं वो भूल जाती हूँ जल्दी में, तो प्लीज़ don't mind. तो ब्रोंजिंग करनी है, ब्रोंजिंग के लिए आप पिक करें लाइट जो ब्राउन कलर होता है वो। कोई भी आई शेडो पैलेट है उससे फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन आपको कलर बहुत ही अच्छे से सेलेक्ट करने हैं, मीन्स सोच समझ कर सेलेक्ट करने होते हैं। लाइट ब्राउन कलर मैं इसलिए पिक कर रही हूँ, डार्क ब्राउन भी कर सकती हूँ, बट लाइट ब्राउन कलर में आपको ब्लेंडिंग की भी उतनी ज़्यादा टेंशन नहीं रहती है। एक शेडो क्रिएट करना होता है तो वो ईजिली क्रिएट हो जाता है। और बहुत ही अगर आपको फास्ट मेकअप करना है, आपके पास उतना टाइम नहीं है, तो आप हमेशा लाइट कलर ही पिक करें।
तो इससे कुछ भी ख़राब होने का डर नहीं रहता। आपको अगर मींस ब्रोंजिंग करना नहीं आती है तो भी आप इसे ट्राई कर सकते हैं। और अब मैं अपनी नोज़ को कॉन्टोर कर रही हूँ। अगर आपकी नोज़ स्लिम है, पतली है तो आपको कॉन्टोर करने की ज़रूरत नहीं है। और अगर आपकी नोज़ मेरी तरह मोटी है, पकौड़े जैसी, तो आप ज़रूर कॉन्टोर करें। और उसके बाद मैंने लिया है वेट एंड वाइल्ड का आ, मेरा कॉन्टोर स्टिक और उसमें से मैंने लिया है लाइट शेड और मैंने आ, थोड़ी सी हाईलाइटिंग की है नोज़ पर और जॉ एरिया पर। तो जॉ लाइन पर भी मैंने मींस हाईलाइटिंग की है जिससे मेरा फेस जो है वो और भी स्लिम दिखने लगे। आप चाहें तो लाइट शेड पिक कर सकते हैं आई शेडो पैलेट से अगर आपके पास ये स्टिक नहीं है। और उसके बाद हम लगाएँगे ब्लश। तो ब्लश थोड़ा सा मैं डार्क अप्लाई करूँगी। आपके पास जो कोई भी ब्लश है आप वो यूज़ करें। मेरा जो है वो मैंने लोकल मार्केट से परचेज़ किया था, बहुत ही अफोर्डेबल सा मेरा ये ब्लश है, बट लगाने के बाद बहुत ही प्यारा लगता है। तो आपके पास जो कोई भी ब्लश है आप ब्लश ज़रूर यूज़ करें। ब्लश से जो हमारा फेस है वो बहुत ही प्यारा सा लगने लगता है। तो मैंने ब्लश अच्छे से अप्लाई कर लिया है और मैं बन चुकी हूँ पिंकी। और अब मैं लगाऊंगी काजल और आपको फुल वाटर लाइन पर काजल अप्लाई करना है। तो मैंने फुल वाटर लाइन पर काजल को अप्लाई किया है और अब मैं आईलैशेज़ को कर रही हूँ कर्ल। अगर आप चाहें तो कर्ल करने के बाद, मस्कारा यूज़ करने के बाद आप मूव ऑन करें आगे के मेकअप की तरफ। बट मैंने फॉल्स आईलैशेज़ भी यूज़ किए हैं फ्रेंड्स। और अब हम फटाफट से बढ़ते हैं अपने फाइनल लुक की तरफ। तो मैंने यहाँ पर दो मेकअप लुक क्रिएट किए हैं, एक सिंपल मेकअप लुक और एक हैवी मेकअप लुक। और यहाँ पे जो मैंने लिप शेड यूज़ किया है वो है स्टे कोकी का मिनी लिपस्टिक, उसमें से एक शेड है, ये बहुत ही लाइट सा पिंक शेड है और बहुत ही प्रिटी लगता है। तो मेरे ड्रेस के साथ बहुत ही अच्छे से जा रहा था। आपको कैसा लगा ये वाला मेकअप लुक मेरा, प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और सेकेंड लुक है मेरा ये, इसमें मैंने ज्वेलरी कैरी की हुई है और मैंने लिप शेड चेंज कर दिया है, डार्क रेड कलर का है ये लिप शेड और ये है पर्पल का। तो ये भी बहुत ही प्यारा लग रहा था। तो दोनों ही लुक मुझे बहुत पसंद आए। आपको कौन सा लुक पसंद आया प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। I hope मेरा ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। अगर वीडियो हेल्पफुल रहे, पसंद आए तो please like, share, comment and subscribe my channel. Bell notification को हिट जरूर कर दीजिएगा जिससे सारे नोटिफिकेशंस आपको रेगुलरली मिल पाएँ और आप मेरे वीडियोस को रेगुलरली देख पाएँ। तो फ्रेंड्स अगर मेरा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो इस Eid पर आप इस मेकअप लुक को ज़रूर ट्राई करिएगा, सभी लोग आपकी बहुत तारीफ़ करने वाले हैं इस बार। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.